में तवचा की कही समस्या हो सकती या फिर चहरे में कोई निशान या范 गढ़े भी हो सकते हैं जो कि चहरे सारे खुप सुर्थी को खत्म कर देते हैं अकतर आपने देखा होगा की लड़की और लड़कियां चहरे खुबसूरती बढ़ाने के लिए केमिकल यूप्त प्रोडक्ट उप्योग करते हैं ठंड जा चुकी है और लोगों को उनके स्किन पर कुछ नुकसान भी दे कर गई होगी लेकिन आज हम आपको एक ऐसा नुस्खा बताने जा रहे हैं जो आपके चहरे में चार चाम लगा दे भी तेजी से भरने के साथ ही उसको बेदाग बना देते हैं तो चले जानते हैं कि तवचा के दागधबों को दूर करने के लिए सेंधा नमक क्या फायदा देता है चहरे पर पड़े गठों को भरने के लिए सेंधा नमक और ओटमिल का फेस्पेक बनाएं इस फेस्पेक को के लिए ओटमिल में सेंधा नमक बादाम और नीम्बू का रस डालकर मिक्स करें अब इस पैक से चहरे पर हलकी हातों से स्क्रब करें कुछ दिनों तक लगातार ऐसा करने से गठे भरने शुरू हो जाएंगे एक चमस सेंधा नमक में दो बूंद नीम्बू के रस की डालकर मि महां से ब्लेक हैड्स और डेट स्किन की की समस्या से निजात मिलताह चेहरे पर निखार लाने के लिए सेंधा नमक और जेतुन का तेल मिक्स लगाए इस मिश्रण को लगाने से चेहरे की कड़्े भी आसानी से भर जाएगे दस मिनुट तक हलके हातोंसे सेंधा नमक और ज चेहरे को गुनकुने पानी से धोले गर्मियों के मौसम में संटैनिंग की समस्या होना आम है काली पड़ी स्किन को साफ करने के लिए शेहत सबसे अच्छा उपाया है सेंधा नमक में थोड़ा सा शेहत मिलाकर इसे चेहरे को स्क्रब करें इसे हपते में दो बास इस्तेमाल कर निकालता है और बादाम तेल को मौस्यलाइज करने का काम करता है इन दोनों को इकठ्था मिलाकर लगाने से चेहरे की तवचा मुलायम बनी रहती है सब्सक्राइब आर चैनल और प्रेस दे बैल आइकन फूर अपडेट्स